गुलाल और रंगों का त्योहार Holi का नाम सुनते ही हम उत्साह से भर जाते हैं, जिसमें लोग खाने से लेकर आउटफिट्स तक की तैयारी कई दिन पहले से ही शुरू कर देते हैं। बच्चे गुब्बारे और पिचकारी के साथ खेलने लग जाते हैं और बड़े Bollywood के गानों पर नाचते हैं और खूब धूम मचाते हैं। हालांकि अब तक आपने भी सारी तैयारियां कर ली होंगी। ऐसे में ज्यादातर लोग बाहर घूमने का भी प्लान बना रहे होंगे और अगर आप भी कहीं घूमने का प्लान बना रहे हैं तो आज हम आपको कुछ ऐसी जगहों के बारे में बताएंगे जहाँ Holi का त्योहार बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। नंबर वन, बनारस। भारत के uttarpradesh में मौजूद वाराणसी को कई नामों से जाना जाता है, जैसे बनारस और काशी। साथ ही इस प्रसिद्ध नगर को हिंदू धर्म में सबसे अधिक पवित्र नगरों में से एक माना जाता है। ये शहर हमेशा से ही सांस्कृतिक और धार्मिक केंद्र रहा है। यहाँ पूरे साल पर्यटकों की भीड़ लगी रहती है, लेकिन Holi के वक्त यहाँ भीड़ और भी बढ़ जाती है। यहाँ Holi का जश्न आम रंगों से न होकर खास तरीके से मनाया जाता है। दरअसल यहाँ Holi रंगों से न खेलकर चिताओं के भस्म से खेली जाती है और आप भी यहाँ जाने का प्लान बना सकते हैं। यकीन मानिए, यहाँ जाकर आपका त्योहार यादगार बन जाएगा। Number two, Mathura. बता दें कि मथुरा और वृंदावन में इस त्योहार को बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है और वृंदावन की Holi सिर्फ भारत में ही नहीं बल्कि पूरे विश्व में मशहूर है। मजे की बात तो यह है कि वृंदावन में बसंत पंचमी के दिन से ही Holi शुरू हो जाती है। ऐसे में Holi खेलने के शौकीनों के लिए यह स्थान एक बहुत ही अच्छा विकल्प है। आप यहाँ अपने दोस्तों या अपने परिवार के साथ घूमने के लिए जा सकते हैं। और अगर आप लठमार Holi का आनंद लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपको बरसाना और नंदगांव जाना होगा। यहाँ जाने के लिए आपको पहले मथुरा पहुँचना होगा और फिर आप इन दोनों स्थानों पर लठमार Holi Holi देखने का आनंद उठा सकते हैं। नंबर थ्री, पुष्कर। राजस्थान में स्थित पुष्कर शहर की गिनती भारत के सबसे पुराने शहरों में से एक के रूप में होती है। अजमेर के उत्तर पश्चिम में स्थित यह राजस्थान में आने वाले हजारों सैलानियों और भक्तों के लिए एक पसंदीदा स्थान है। और ये तो आप जानते ही होंगे कि राजस्थान एक रॉयल यानी शाही प्रदेश रहा है। ऐसे में राजस्थान के अलग अलग शहरों में शाही परिवार के लोग बेहद ही शानदार तरीके से Holi का त्योहार मनाते हैं। और अगर आप भी अपना त्योहार यादगार बनाना चाहते हैं तो यहाँ जाने का प्लान जरूर बनाएं। Number four, Udaipur. बता दें कि जब भी राजस्थान घूमने की बात होती है तो उदयपुर का नाम जरूर लिया जाता है। ये इस राज्य का प्रमुख पर्यटन स्थल है। यहाँ पर कई विरासत स्थल, झीलें और अरावली पर्वत श्रृंखलाएं इस जगह की सुंदरता में चार चांद लगा रही हैं। और Holi के मौके पर तो ये शहर बहुत ही खूबसूरत नजर आता है। यहाँ Holi के एक दिन पहले बॉनफायर की तरह Holikadahan होता है। इसके बाद लोग राजस्थानी कपड़े पहनकर लोकगीत गाते हैं। ऐसे में बेस्ट रहेगा कि आप यहाँ जाएं और Holi का त्योहार मनाएं।
हमारे इस वीडियो पर आप भी अपनी राय हमें comment कर कर ज़रूर बताएं। साथ ही वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना ना भूलें और ऐसे ही देश और दुनिया से जुड़ी जानकारी जानने के लिए आज ही I N N digital media को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।